हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका Adarsh Academy के यूट्यूब चैनल पर। इस चैनल के माध्यम से हम उन बच्चों तक पहुंचते हैं जो बच्चे हम तक नहीं पहुंच पाते हैं। इस लेक्चर सीरीज में हम लोग Successive Differentiation पढ़ रहे थे। दो वीडियोस Successive Differentiation पर जा चुका था, एक असाइनमेंट भी भेजा जा चुका था। असाइनमेंट अगर या अभी तक आपको नहीं मिला है तो आप पिछले वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देखिए, आपको वहां पर असाइनमेंट मिलेगा। कुछ बच्चों का डाउट आया है असाइनमेंट में, उसी को आज इस वीडियो में हम इंक्लूड कर रहे हैं। अगर आप दो वीडियोस देख चुके हैं, असाइनमेंट नहीं बना है, तीसरे वीडियो पर पहुंचे हैं, तो आप इसको कंटिन्यू ही रखिए। उन क्वेश्चन से आपको बहुत सारा समझ मिलेगा, सीख मिलेगा, जिसको कि आप क्वेश्चन सॉल्विंग के समय यूज कर सकेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं बिना लेट किए। सबसे पहले पूछा गया है क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर पांच क्या है? पांच में है y is equal to one by ax plus b whole raise to the power n। इसमें आपको nth derivative निकालना है, nth derivative, यानी इसको अगर n times differentiate करें तो क्या मिले हम लोगों को। देखिए, सबसे पहले इसको थोड़ा फॉर्मेट में लाया जाए। ये जो नीचे में पावर m है, ऊपर जाकर पावर माइनस एम हो जाएगा। Ax plus B पर पावर माइनस एम, नीचे पर पावर m था, ऊपर जाकर पावर माइनस एम हो गया है। जब हम इसको पहली बार डिफरेंशिएट करेंगे तो डिफरेंशिएशन के नियम के मुताबिक ये पावर नीचे उतर आएगा, यानी माइनस एम आ गया है नीचे, और ax plus B पर पावर, जो पावर था उसमें एक कम, यानी माइनस एम माइनस वन, और चेन रूल को फॉलो करते हुए अंदर वाले टर्म को जब डिफरेंशिएट करेंगे तो b अकेला कांस्टेंट है, उसका डिफरेंशिएशन जीरो और ax का डिफरेंशिएशन हमको मिल जाएगा a। थोड़ा इसको और समेट के लिखे, थोड़ा और समेट के लिखे। इस माइनस एम को बोले भैया एक तो माइनस दे दो अपना, ये दे दिया, ये m यहां रह गया और a यहां लिख दिए m इंटू ए। इन दोनों से माइनस बाहर निकालना है, माइनस बाहर निकालना है तो ax plus B पर power minus m plus one हो गया। एक और स्टेप लिख देते हैं, एक और स्टेप लिख देते हैं। यहां चार लोग अलग अलग है, माइनस वन अलग है, m अलग है, a अलग है और ये अलग है। ठीक है, अभी कुछ लिखेंगे नहीं, रहने देते हैं। चलो y2 निकाल रहे हैं, दूसरी मर्तबा डिफरेंशिएट कर रहे हैं, हम इस वाले एक्सप्रेशन को पकड़ेंगे। ठीक है, माइनस वन पहले से था, m पहले से था, a पहले से था। इसका डिफरेंशिएशन जब हुआ ना, आगे वाले में से किसी को नहीं छुए क्योंकि सभी लोग कांस्टेंट था, इसके डिफरेंशिएशन पे ये पावर इसका नीचे उतर आया, मतलब power minus of m plus one आ गया है नीचे, और x plus B पर पावर जो था उससे एक कम, यानी जो था यही वाला ना था, माइनस एम माइनस वन में एक कम करोगे, माइनस वन करोगे तो ये माइनस एम माइनस टू हो जाएगा। यहां लिख दिए माइनस एम माइनस टू। अब देखो इसको भी बोले, अच्छा अभी काम खत्म नहीं हुआ, काम खत्म नहीं हुआ, ए एक्स प्लस बी का डिफरेंशिएशन करने से ए मिला है, ए एक्स प्लस बी के डिफरेंशिएशन से ए मिला है। अब इसको बोले कि भैया तुम अपना माइनस वन दे दो, माइनस वन वाले लोग का अलग ग्रुप था, ये अपना माइनस वन दिया, ये एक माइनस वन था, तो इन लोगों का मिलन हो गया, माइनस वन का स्क्वायर हो गया, दो लोग आ गए इन लोग। अब m अपने भाई के साथ m plus one के साथ चला गया, a के साथ a multiply होकर a square बन आया, और इससे पावर निकाल लिए माइनस, तो ये हो गया x plus B पर power minus m plus two. एक बार देख लें कि आपको विजन तो क्लियर है जी, क्लियर है। एक बार और डिफरेंशिएट कर रहे हैं, वाई थ्री, इसको पकड़ रहे हैं, देखना इसको छूना मत, कांस्टेंट है। माइनस वन पे पावर टू, एम गुना एम प्लस वन, यहां पर ए का स्क्वायर, इसका जब डिफरेंशिएशन करोगे, इसका जब डिफरेंशिएशन करोगे तो पावर उतर के आ जाएगा नीचे, पावर उतर के आ गया नीचे, और जो था उसके पावर पे एक कम, यानी इस पे जब एक कम करोगे ना, minus m minus two minus one करोगे ना, तो माइनस एम माइनस थ्री आ जाएगा, माइनस एम माइनस थ्री आ गया, और अंदर वाले का डिफरेंशिएशन करने पर आपको ये ए मिल जाएगा, आपको ये ए मिल जाएगा। थोड़ा समेटे इसको, इसको फिर से बोले कि भैया एक तो अपना माइनस वन दे दो, ये दे दिया, इसका माइनस वन इनके साथ मिल आया, ये बना दिया माइनस वन का पावर थ्री, ये m, m plus one, m plus two एक साथ, m, m plus one, m plus two एक साथ, इस ए स्क्वायर के साथ ये ए आना चाहा, ए क्यूब हो गया, और इसका जो पावर था उसमें से हम माइनस बाहर निकाल लिए, तो एक्स प्लस बी पर power minus m plus three हो चुका।
ठीक है, अब y four, y four लिख रहे हैं, लेकिन इस बार डिफ्रेंशिएट नहीं करेंगे, इस बार डिफ्रेंशिएट नहीं करेंगे, पैटर्न ऑब्जर्व करेंगे। क्या पैटर्न? सर y one था तो माइनस वन पे पावर वन, वाई टू था माइनस वन पे पावर टू, वाई थ्री था माइनस वन पे पावर थ्री, तो वाई फोर में माइनस वन पे पावर फोर चढ़ा दीजिए। चलिए बढ़िया, वाई वन में m, Y to में m into m plus one, देखो टू है तो वन तक गए, वाई थ्री में m into m plus one into m plus two, three है तो टू तक गए, तो वाई फोर में थ्री तक जाएंगे। हाँ बिल्कुल, m into m plus one into m plus two into m plus three. A पर पावर का क्या हिसाब है? वाई वन में ए पर पावर वन है, वाई टू में ए पर पावर टू है, वाई थ्री में ए पर पावर थ्री है, तो वाई फोर में ए का पावर फोर हो जाएगा, और एक्स प्लस बी पर पावर माइनस वाई थ्री था तो m plus three, Y two था तो m plus two, Y one था तो m plus one, Y four में m plus four, m plus four. ठीक है, तो ये हमारा फोर्थ डेरिवेटिव। आप फिफ्थ भी निकालेंगे, सिक्स भी निकालेंगे, लेकिन अगर यही सिलसिला चलता रहा तो एनथ डेरिवेटिव क्या होगा? एनथ डेरिवेटिव बड़े बड़े अक्षर में यहां पर लिख रहा हूं, एनथ डेरिवेटिव ध्यान देंगे जरा। एनथ डेरिवेटिव के लिए माइनस वन पर पावर एन हो जाएगा। हाँ बिल्कुल, चार में चार होता था, तीन में तीन, दो में दो, तो एन में एन होगा। एम वाला हिसाब कहां तक जाएगा? स्टार्ट तो करो, एम के बगल में एम प्लस वन डालो, फिर एम प्लस टू डालो, फिर एम प्लस थ्री डालो, और ये डालते डालते बढ़ते जाओ। कहां तक जाना है? चार में उससे एक कम तक गए थे, तीन में उससे एक कम तक गए थे, तो एन में उससे एक कम तक जाएंगे, यानी एम में जो ऐड होगा वो एन माइनस वन तक होगा। यहां पर भी तो वही हुआ है ना, एम में ऐड हुआ है चार माइनस एक, ये जो तीन है वो चार माइनस एक है। वाई थ्री के केस में एम में जो ऐड हुआ है वो तीन माइनस एक है, वाई टू के केस में एम में जो आखिरी ऐड हुआ है वो दो माइनस एक है, तो एन में जो ऐड होगा वो एन माइनस एक होगा। ए पर पावर एन चढ़ेगा, चार में चार चढ़ता था, तीन में तीन, दो में दो, और यहां पर एक्स प्लस बी पर power minus times of m plus n. Sir ये कैसे पता चला? देखो चार में पावर में एम प्लस चार हुआ है, तीन में पावर में एम प्लस तीन हुआ है, दो में पावर में एम प्लस दो हुआ है, उसी हिसाब से एन में पावर में एम प्लस एन होगा।
इसको अगर आप थोड़ा और समेट के लिखना चाहें तो माइनस वन पे पावर एन गुना m into m plus one into m plus two dot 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 m plus n minus one a का पावर एन डिवाइडेड बाई, ये नेगेटिव है ना, पावर नेगेटिव है। देखो तो हम लोग नेगेटिव पावर कैसे बनाए थे, नीचे में पॉजिटिव था, ऊपर लगे थे तो नेगेटिव होगा। उल्टा करेंगे, नेगेटिव से पॉजिटिव बनाने के लिए ऊपर से नीचे लाएंगे, ऊपर से नीचे लेकर जाएंगे। तो आप इसको लिखिएगा ए एक्स प्लस बी पर power m plus n, a x plus b पर पावर एम प्लस एन। जी दिख रहा है आपको। ये था क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच बहुत बारीकी से, आराम से, धीरे धीरे समझाए, इसको आप नोट डाउन कर लें। क्वेश्चन नंबर पाँच, इसको इरेज कर रहे हैं। पांच के बाद अगला डाउट पूछा गया था छह नंबर। पांच के बाद बता रहा हूं छह। छह है y is equal to one by root over one plus x. देखो ये जो सवाल है वो पिछले ही क्वेश्चन का स्पेशल केस है। स्पेशल केस है मतलब, स्पेशल केस है मतलब कि y is equal to one by root यानी कि पावर हाफ और नीचे में हाफ है यानी कि ऊपर जाकर माइनस हाफ, तभी डिफरेंशिएशन स्टार्ट कर पाएंगे। ठीक है, ठीक है, इसी टाइप का ना क्वेश्चन किए पिछली बार। देखो फिर से करते हैं। वाई वन पहला डेरिवेटिव, ये माइनस वन बाई टू नीचे उतर आया, ठीक है बढ़िया। वन प्लस एक्स पे जो पावर था यानी माइनस हाफ, तो माइनस हाफ में एक और घटाएंगे। नियम यही कहता है पावर माइनस वन करना है, जो भी पावर है उसमें माइनस एक करना है, माइनस हाफ माइनस वन, ये हो जाएगा माइनस तीन बाई दो, तो माइनस तीन बाई दो हो गया पावर। ठीक है, वाई टू के लिए माइनस हाफ पहले से है, ये उतर आया नीचे माइनस थ्री बाई टू, और जो भी एक्सप्रेशन पे पावर है उसमें minus one, minus three by two में माइनस एक, माइनस फाइव बाई टू होगा। वाई थ्री की minus one by two, minus three by two, ये और नीचे उतर आया माइनस पाँच बाई टू, और इस पे जो भी पावर था उसमें माइनस एक, इसमें माइनस वन करोगे इस ढंग से तो तुमको माइनस सात बाई दो मिल जाएगा। ठीक है, तीन बार डिफरेंशिएट करना काफी होगा पैटर्न जज करने के लिए। आओ जरा थोड़ा इसको समेटे, कुछ ऐसा लिखें कि हम लोग को समझ में आए कि क्या हो रहा है।
सबसे पहली बात तो जो जो टर्म्स में नेगेटिव है, नेगेटिव का हिसाब बाहर निकाल दें। इसमें एक ही को नेगेटिव था, ऊपर में था एक, नीचे में था दो, और पावर नेगेटिव है तो यही पॉजिटिव कर लेते हैं, one by one by one plus x पे पावर थ्री बाई टू। चलो बढ़िया, यहां कितना नेगेटिव, एक ठो इसका एक ठो इसका, दो को नेगेटिव, वो भी मल्टीप्लीकेशन में, तो माइनस वन का स्क्वायर। ऊपर बच गया एक, ऊपर बच गया तीन, ऊपर आ गया है एक गुना तीन, नीचे आ गया है दो और दो, यानी दो का स्क्वायर, और यहां पर वन बाई माइनस पांच है ना, नीचे आके प्लस हो जाएगा, वन प्लस एक्स पे पावर पांच बाई दो। इसको क्या लिखेंगे, एक माइनस दो माइनस तीन माइनस माइनस एक का पावर तीन, ऊपर कौन कौन, वन थ्री फाइव, ऊपर है एक गुना तीन गुना पांच, नीचे कौन कौन, दो इंटू दो इंटू दो, यानी दो का क्यूब, वन बाई ये पावर नेगेटिव, नीचे आके पॉजिटिव, वन प्लस एक्स पे पावर सात बाई दो, वन प्लस एक्स पे पावर सात बाई दो। अब देखो पैटर्न थोड़ा सा तुमको दिखेगा। फर्स्ट डेरिवेटिव पे माइनस वन पे पावर वन है, सेकंड डेरिवेटिव पे माइनस वन पे पावर टू है, थर्ड डेरिवेटिव पे माइनस वन पे पावर थ्री है। फर्स्ट डेरिवेटिव है तो डिनोमिनेटर में टू, यानी टू पे पावर वन। सेकंड डेरिवेटिव है डिनोमिनेटर में टू का स्क्वायर, थर्ड डेरिवेटिव है तो टू का क्यूब, फोर्थ होता तो टू का पावर चार, फिफ्थ होता तो टू का पावर पांच, ऐसे चलता। ये one by one plus x वाला है, पावर में कुछ चेंजेस है। इनके न्यूमरेटर में क्या है, पहले में एक था, दूसरे में एक इंटू तीन, तीसरे में एक इंटू तीन इंटू पांच। हो क्या रहा है, हो क्या रहा है देखो, तीसरे वाले से बताते हैं, तीन है ना, तो इस पांच को तुमको देखना है ऐसा, ये जो पांच है वो दो गुना तीन माइनस एक है, दो गुना तीन कितना होगा, छह, छह माइनस एक हो जाएगा पांच। सर तो उस हिसाब से अगर ये दो है तो इसको होना चाहिए दो गुना दो माइनस एक, हाँ बिल्कुल सर। उसके हिसाब से अगर ये एक है तो इसको होना चाहिए दो गुना एक माइनस एक, हाँ बिल्कुल है भी। चलिए बहुत बढ़िया पैटर्न सर। तो Y4 में उस हिसाब से सर Y4 में दो गुना चार, यहां लिख रहे हैं दो गुना चार माइनस एक यानी आठ माइनस एक यानी सात, सात तक जाना चाहिए, हाँ जाएगा भी। देखो दिख रहा होगा, पहले सिर्फ एक, फिर एक के बाद तीन, फिर एक के बाद तीन के बाद पांच, फिर एक तीन पांच, अगला क्या आता, सात ही आता, अगला सात आता। चलिए ठीक है, ये समझ गया। एक और बात, ये जो पावर है, ये जो पावर है, इसका क्या हिसाब है सर? इसका हिसाब देखो, अगर ये एक है तो ये जो तीन है, इस तीन के बारे में बता रहे हैं, अब हम पावर के बारे में बता रहे हैं, पैटर्न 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 पैटर्न। ये जो तीन है that can be written two गुना एक प्लस एक, इस तीन को लिखेंगे दो गुना एक प्लस एक। यहां एक था इसलिए दो गुना एक हुआ, यहां दो है तो इसको लिखेंगे दो गुना दो प्लस एक, देखो पांच हो जाएगा। उसी हिसाब से तीन है सर, तो इस सात को लिखेंगे दो गुना तीन प्लस एक, तो चार होगा तो दो गुना चार यानी आठ प्लस एक नौ, हाँ होगा। वाई फोर में, वाई फोर में माइनस वन का पावर चार होगा, एक इंटू तीन इंटू पांच इंटू सात होगा, हाँ होगा। दो का पावर चार होगा, ये भी होगा। और one by one plus x पे पावर चार इंटू दो आठ, आठ प्लस एक नौ, नाइन अपॉन टू हो जाएगा, नाइन अपॉन टू हो जाएगा। <clears throat> इतना जब हो गया, आपको पैटर्न समझ में आ गया कि कहां तक जाएंगे। तो ये जो वाई एन है, थोड़ा बड़े बड़े अक्षर में लिख रहा हूं मैं, वाई एन में, वाई एन में माइनस वन पे पावर एन, यहां पर one into three into five into seven into, और ये करते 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 क्या हो रहा था, फर्स्ट डेरिवेटिव में two into one minus one, second में two into two minus one, third में two into three minus one, fourth में two into four minus one, nth में two into n minus one, nth में two into n minus one. चलिए बढ़िया, नीचे जितना डेरिवेटिव उतना टू पे पावर, सेकंड डेरिवेटिव टू पे power two, third derivative two पे power three, fourth derivative two पे पावर फोर, एन डेरिवेटिव टू पे पावर एन। और यहां वन प्लस एक्स पे, वन प्लस एक्स पे, यहां देखो पैटर्न देखो, फर्स्ट डेरिवेटिव है इसलिए two into one plus one है, सेकंड डेरिवेटिव है इसलिए two into two plus one है, थर्ड डेरिवेटिव है इसलिए two into three plus one है, एनथ डेरिवेटिव होता तो होता two into n plus one divided by two. ये अपना एनथ डेरिवेटिव निकला है, ये अपना एनथ डेरिवेटिव निकला है। पैटर्न ऑब्जर्व करना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और ये एक स्किल है, ये सवाल बनाते बनाते आपका डेवलप होगा। इरेज कर रहे हैं, हटा रहे हैं इसको।
अगर आपको लगा हो कि ये तेज बता दिए तो आप स्पीड स्लो करके दोबारा से रीप्ले करके देख लीजिए, रीप्ले करके देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये था क्वेश्चन नंबर छः। फिर था नौ, क्वेश्चन नंबर नौ, y is equal to sine cube x दिया हुआ है, इसका डेरिवेटिव निकालना है। इसके लिए दो फॉर्मूलाज लगेगा। सबसे पहला तो एक सिंपल ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला, वो ये है कि साइन थ्री एक्स होता है three sine x minus four sine cube x. ये वाला क्यों फॉर्मूला लिखे सर? ये फॉर्मूला इसलिए लिखे हैं ताकि हम इससे साइन क्यूब निकाल पाए, साइन क्यूब निकाल पाए। साइन क्यूब का एनथ डेरिवेटिव निकालने में बहुत परेशानी होगा, तो हम साइन वैसा साइन चुनना चाह रहे हैं जिन पर पावर वन हो, इस पे पावर तीन है, बहुत परेशानी होगा। क्या करना है फिर? करना ये है कि इसको बुला लो इधर, इसको भेज दो इधर। तो सर ये फोर साइन क्यूब एक्स, यहाँ three sine x minus sine three x हो जाएगा। हाँ बिल्कुल होगा। इस चार को नीचे भेज दो तो ये साइन क्यूब एक्स तीन बटा चार साइन एक्स माइनस एक बटा चार साइन थ्री एक्स हो जाएगा। हाँ हो तो गया। अब इसको रीराइट करो, दोबारा से लिखो, जो y is equal to sine cube था, साइन क्यूब की जगह पर लिखो तीन बाई चार साइन एक्स माइनस एक बाई चार साइन थ्री एक्स। बिल्कुल सही, कोई परेशानी नहीं। अब जो है वो दूसरा फॉर्मूला यहां लिख रहे हैं। दूसरा फॉर्मूला ये था कि अगर y, y है साइन एक्स प्लस बी, तो इसका nth derivative जो होगा, nth derivative वो x का कोफिशिएंट यानी x के आगे जो वेरिएबल है उस पर पावर n साइन, साइन वाला एंगल यानी कि ax plus B plus एक extra term n pi by two, n pi by two, इसका इस्तेमाल करेंगे हम लोग। इसको दोबारा से यहां लिखना है, y is equal to एक बाई सॉरी तीन बाई चार साइन एक्स माइनस एक बाई चार साइन थ्री एक्स। तो वाई एन फॉर्मूला लगा रहे हैं, ये कांस्टेंट है, आप जितनी भी बार डिफरेंशिएट करें ये बाहर निकलता जाएगा, बाहर निकल गया है।
फिर बोले थे कि साइन में x का जो कोफिशिएंट है उस पर पावर n चढ़ाइएगा। यहां x के आगे कोई भी कांस्टेंट नंबर नहीं है, यानी कोफिशिएंट इसका है वन, और वन पे पावर n चढ़ेगा तो वो वन ही बनेगा, तो लिखने का कोई दरकार नहीं है। बस हाँ, साइन के एंगल में, साइन के एंगल में n pi by two जरूर जोड़ दीजिएगा। चलिए बिल्कुल सही। माइनस एक बाई चार, यहां बोले थे कि साइन के कोफिशिएंट, सॉरी एक्स के कोफिशिएंट पे x के आगे जो नंबर होगा उस पर पावर n चढ़ाइएगा, तो हमने n चढ़ा दिया, थ्री पर पावर n, और साइन के एंगल में, साइन के एंगल में n pi by two जोड़ दिया हमने। ये हमारा nth derivative निकल आया है। थोड़ा और इसको साफ लिखें तो y n will be तीन बाई चार sine x plus n pi by two minus तीन का पावर n by चार sine three x plus n pi by two. ये अपना आंसर हो गया। ठीक है, अब ये हो गया तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ था, ये हटा रहे हैं। फिर आता है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। अट्ठारह में बोला गया है कि y is equal to cos x sine square x। देखिए ये भी पिछले क्वेश्चन के तरह ही बन सकता है। कैसे? वो ऐसे कि हमने y को लिखा cos x, sin की जगह हमने डाला one minus cos square x। यहां पर भी वही फंडा है। फंडा ये है कि हम लोग पावर अवॉइड करते हैं ट्रिग्नोमेट्री में, पावर हटाना चाहते हैं, तो उसके लिए y आ चुका है, ये अंदर गया, ये भी अंदर गया, ये आ चुका है cos x minus cos cube x। Sir यहाँ तो cos cube x आ गया, घबराओ नहीं, घबराओ नहीं, cos cube x का भी मार्केट में फॉर्मूला है। cos three x को लिखा जाता है four cos cube x minus three cos x। इससे अगर आप cos cube निकालना चाहते हो, इससे अगर आप cos cube निकालना चाहते हो, इसको पाना चाहते हो, तो इसको बुला लें इधर, माइनस थ्री कॉस एक्स इधर आ जाएगा। इस वाले पार्ट को यहां लिख रहे हैं फोर कॉस क्यूब एक्स, इसके साथ ये ऐड हो चुका है cos three x plus three cos x, चार नीचे भेज दें, cos cube x is equal to cos three x plus three cos x by में फोर।
ठीक है, अभी तक मेन सॉल्विंग स्टार्ट नहीं हुआ है, हम लोग सिर्फ अभी तक कॉस क्यूब, कॉस क्यूब का हिसाब लगा रहे थे। कॉस क्यूब इतना निकल आया है, इसको रीराइट दोबारा से लिख रहे हैं यहाँ पर, y is equal to, यहाँ लिखे हम लोग cos x minus bracket डालेंगे, कॉस क्यूब की जगह पर इसको डालते हैं, यानी cos x by cos x plus three cos x, गलती, cos three x plus three cos x by four. इसके नीचे कुछ नहीं भैया, मतलब one. Y is equal to LCM लेने पर मिल गया है चार, ये चार इससे मल्टीप्लाई होकर फोर कॉस एक्स हो गया, माइनस कॉस थ्री एक्स हो गया, माइनस थ्री कॉस एक्स हो गया। अब चार में से तीन गया तो बच जाएगा cos x minus cos three x by चार। ये एग्जैक्टली वैसा ही आ गया जैसा हमने पिछला क्वेश्चन बनाया था। और अगर आपको फॉर्मूला याद होगा तो साइन के लिए जो फॉर्मूला है ना वही कॉस के लिए भी फॉर्मूला है, तो हमने डायरेक्ट फॉर्मूला लिख देना है। ये one by four cos angle में x plus n pi by four. आगे कुछ क्यों नहीं लिखे सर? आगे कुछ इसलिए नहीं लिखे ना क्योंकि x के आगे कुछ नहीं था, x का कोफिशिएंट कुछ नहीं यानी वन था, वन पे कुछ भी पावर चढ़ाते तो वन ही होता। देखो अब यहां लिखना हो तो x के आगे कौन बैठा है, तीन, तो तीन पर पावर n चढ़ाना पड़ेगा। हाँ, आगे में चार कॉस ऑफ तीन x plus n pi by two, four क्यों लिख रहा है? शायद पिछले वाले में भी हम एन पाई बाई फोर लिख दिए थे, आप सुधार लीजिएगा, एन पाई बाई टू होता है, एन पाई बाई टू। ये था क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, उम्मीद है ये आपको समझ में आया होगा। अब हम क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ बढ़ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस, क्वेश्चन नंबर चौबीस पर ध्यान दें। वाई दे रखा है ई का power x sine cube x, यहां पर फिर वही मसला, साइन में क्यूब आ चुका है सर, क्यूब से तो हम लोग भागते हैं, बचते हैं डिफ्रेंसिएशन करने पे। तो थोड़े देर पहले ही हम लोगों ने पता लगाया है कि sine cube x can be written one by four, साइन एक्स माइनस, या निकाल ही लेते हैं, आपको करके दिखला देते हैं, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। साइन थ्री एक्स का फॉर्मूला हुआ करता था ना, three sine x minus four sine cube x. आप इसको इधर ले चलें, आप इसको इधर ले चलें, तो ये फोर साइन क्यूब एक्स हो जाएगा three sine x minus sine three x. चार नीचे ले चलें, साइन क्यूब एक्स हो जाएगा तीन बाई चार साइन एक्स माइनस एक बाई चार साइन थ्री एक्स। इसका इस्तेमाल कर रहे हैं हम इसके जगह पर, तो y आ गया हमारा, इसको रीराइट कर रहे हैं, दोबारा लिख रहे हैं, y आ गया e का पावर x और साइन क्यूब एक्स के जगह पर three by four sine x minus one by four sine three x. ये जब अंदर जाएगा तो y is equal to तीन बाई चार को बाहर कर दे, e का पावर x sine x, एक बाई चार को बाहर कर दे, e का power x sine three x. और अगर आपको ध्यान में है, अगर आपके ध्यान में है तो, तो y जब e का power a x sine b x plus c रहता है तो इसका nth derivative होता है a square plus b square पे पावर n by two e का पावर ए एक्स, हाँ, ई का power a x sine b x plus c plus n theta होता था। थीटा को हमने tan inverse b by a के नाम से जाना था। ये फॉर्मूला लगना है, तो आप इसमें भी वो फॉर्मूला लगाएंगे और इसमें भी वो फॉर्मूला लगाएंगे, आपका आंसर आ जाएगा। हमको लग रहा है कि आप लोग इसी, इसी पार्ट में अटक रहे थे क्योंकि तीनों ही क्वेश्चन एक ही टाइप का था। इसको आप लोग कंप्लीट करेंगे और यहां तक अगर कोई और डाउट होगा तो भेजेंगे, बताएंगे, बोलेंगे, चैट बॉक्स में लिखेंगे, चैट बॉक्स यानी कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। इसके आगे हम लोग अगले क्लास में आगे का चीज़ पढ़ेंगे और, अ, पैरेलली इंटीग्रेशन भी चल रहा है, तो इंटीग्रेशन का भी वीडियोस आप लोग देखिए, क्वेश्चंस बनाइए। आज का क्लास यहीं तक। Thank you very much.